दोस्तों, ज़िंदगी के बारे में ये तस्वीर बहुत कुछ बताती है। जब आप स्कूल में जाते हैं, आपके ऊपर दबाव बनता है कि स्कूल जैसे तैसे पूरा कर लो, इसके बाद ज़िंदगी आसान है। फिर हाई स्कूल के बारे में भी यही कहा जाता है और जब तक आप कॉलेज पूरा नहीं कर लेते तब तक यही सिलसिला चलता है कि बस थोड़ी सी लड़ाई और इसके बाद ज़िंदगी बहुत ही आसान है। लेकिन जब ज़िंदगी वास्तव में सामने आती है तब समझ में आता है कि ज़िंदगी में रोज़ ही नई चुनौतियाँ सामने आएंगी। वैसे फ्रेंड्स, कहा गया है ना कि लाइफ is a challenge, जीवन एक चुनौती है और इस चुनौती का सामना आप बिना हौसले के, बिना हिम्मत के नहीं कर सकते हैं। इसलिए जीवन की चुनौतियों से घबराएं नहीं, ये आपके आगे बढ़ने का एक अवसर होती हैं। और जैसे ही आप एक चुनौती, एक चैलेंज को कंप्लीट करते हैं, अगली चुनौती आपके सामने खड़ी होती है। लेकिन अगर आप ईमानदारी से चुनौतियों का सामना कर रहे हैं तो निश्चित रूप से आप अगली चुनौती का सामना करने के लिए बेहतर तरीके से तैयार भी हो चुके होते हैं, क्योंकि ये चुनौतियां ही जीवन के इस रणभूमि में आपको एक कुशल योद्धा के रूप में ढालती हैं। और शायद यही वजह है कि चुनौतियां हमारे सामने दिन प्रतिदिन, घंटे दर घंटे आती रहती हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Study with Gyan Prakash में। तो आज के Dainik Rojgar samachar में सबसे पहले देखते हैं उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा एक शॉर्ट नोटिस यहाँ पर जारी की गई है। तो इसमें क्या लिखा गया है देखो फ्रेंड्स, इसमें कहा गया है कि 21 अगस्त 2023 के क्रम में स्टाफ नर्स एलोपैथ पुरुष महिला मुख्य परीक्षा 2023 दिनांक 28 जुलाई रविवार को एक सत्र में पूर्वाह्न साढ़े नौ बजे से अपराह्न साढ़े बारह बजे तक प्रदेश के केवल दो जनपदों में लखनऊ और प्रयागराज में करवाई जाएंगी। तो प्रश्नगत परीक्षा से संबंधित अभ्यर्थियों के जो एडमिट कार्ड हैं वो वेबसाइट पर उपलब्ध हैं और इसे अभ्यर्थी 24 अगस्त से डाउनलोड कर सकते हैं। ये एक शॉर्ट नोटिस है। आगे बढ़ते फ्रेंड्स और बात करेंगे यूपी बीएड में प्रवेश की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है और अब काउंसलिंग 5 अगस्त से करवाई जाएगी। तो कुलपति ने काउंसलिंग का पूरा कार्यक्रम स्वीकृति के लिए शासन को भेज दिया है और पहली काउंसलिंग 5 अगस्त से शुरू होगी। इस बार बीएड प्रवेश परीक्षा बुंदेलखंड विश्वविद्यालय के द्वारा कराई गई थी। तो अब जो भी अभ्यर्थी बीएड में प्रवेश लेना चाहते हैं वो लोग अपने डॉक्यूमेंट्स रेडी रखें, क्योंकि 5 अगस्त से पहली काउंसलिंग के लिए यहाँ पर तैयारियाँ शुरू कर दी गई हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जैसा कि आप लोग जानते हैं कि विश्वविद्यालय ने समय से पहले यानी कि 25 जून को परीक्षा का परिणाम जारी कर दिया था, जिसमें एक लाख तिरानवे हज़ार बासठ अभ्यर्थियों को रैंक दी गई है। अब विश्वविद्यालय काउंसलिंग कराने की तैयारी में जुट गया है। सूत्रों का कहना है कि अगस्त के पहले सप्ताह में देश भर के, प्रदेश भर के बीएड कॉलेजों में काउंसलिंग शुरू हो जाएगी और इसके लिए गाइडलाइंस तैयार कर ली गई हैं। शासन से स्वीकृति मिलते ही कार्यक्रम जारी कर दिया जाएगा। तो बहुत जल्द आपकी जो काउंसलिंग है वो स्टार्ट हो जाएगी।
दोस्तों, जिला विधिक सेवा प्राधिकरण प्रयागराज में भी कई पदों पर भर्ती आई हुई है, जिसके लिए आपको आवेदन ऑफलाइन करना है। लास्ट डेट 10 अगस्त है। तो कौन कौन से पद हैं? देखो, यहाँ पर जो पद हैं उसके लिए योग्यता कक्षा आठ पास से लेकर इंटरमीडिएट तक है। कक्षा आठ पास के लिए जो पद हैं वो हैं चौकीदार और सफाई कर्मचारी के पद, जिसके लिए आपको चौकीदार को मिलेंगे पाँच हज़ार रुपये का मानदेय और सफाई कर्मचारी को मिलेगा दो हज़ार रुपये। खैर रुकिए, इसके बाद है जो अगला पद वो इंटरमीडिएट प्लस ट्रिपल सी के लिए है। इस पर जो मानदेय मिलेगा आपको दस हज़ार सात सौ तीस रुपये मिलेगा और हाई स्कूल पास के लिए भी दो पद हैं। तो अगर कोई इंटरेस्टेड है तो वो आ, मतलब कार्यालय में जाकर उसको आवेदन करना होगा। जिला विधिक सेवा प्राधिकरण में जाकर आप 10 अगस्त तक अपना फॉर्म जमा कर सकते हैं। नीट पेपर के बारे में एक ज़बरदस्त खुलासा सामने आया है। कहा जा रहा है कि जो नीट का पेपर था वो 35 से 60 लाख रुपए तक में बिका था, 35 से 60 लाख रुपए में। तो जो बिहार के अभ्यर्थी थे उनको 35 लाख रुपए तक और जो आउटसाइडर थे उनको 55 से 60 लाख रुपए तक में ये पेपर बेचा गया था। सीबीआई की जांच में अब तक 150 से अधिक छात्रों को पेपर मिलने का प्रमाण मिल चुका है। और इसके लिए जो परीक्षा केंद्र बनाए गए थे वो गुजरात के गोधरा, झारखंड के हजारीबाग, पटना के अलावा अन्य शहरों में थे। इनमें सिर्फ पटना में करीब 35 छात्रों को उत्तर के साथ पेपर देकर हटवाया गया था। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट में सीबीआई की तरफ से जो रिपोर्ट दायर की गई थी उसमें यह बात कही गई है। अब यहाँ पर देखो, जांच का विषय है कि सेंटर की सेटिंग कैसे हुई थी। अब इस पर जांच की जा रही है क्योंकि जांच के दौरान हजारीबाग का ओएसिस स्कूल, गोधरा, लातूर समेत ऐसे अन्य शहरों के सेंटरों पर सेटिंग के प्रमाण भी मिल रहे हैं। फिलहाल नीट यूजी का संशोधित रिजल्ट ये जल्द जारी होगा और उम्मीद है कि इसी सप्ताह रिजल्ट जारी करके फिर काउंसलिंग की प्रक्रिया जो है वो स्टार्ट कर दी जाएगी। एनटीए ने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद भौतिकी में पूछे गए प्रश्न नंबर 19 का सही जवाब देने पर अब तेरह लाख छात्रों की रैंक जो है वो बदल जाएगी और पूरी पूरी मेरिट जो है वो चेंज हो रही है। खैर, अब यहाँ पर चलेंगे बिहार की ओर। तो बिहार विधानसभा से anti paper leak bill pass हो गया है और अब इसे एक सीरियस क्राइम माना जाएगा। कहा जा रहा है कि विधान, अब यहाँ पर कहा जा रहा है कि अब पेपर लीक को एक सीरियस क्राइम माना जाएगा। विधानसभा से कानून पास होने के बाद पेपर लीक मामले के आरोपियों पर नॉन बेलेबल धाराएं लगाई जाएंगी। नए कानून में तीन से दस साल की सज़ा और दस लाख से एक करोड़ तक का जुर्माना लगाने का प्रावधान है। ये नियम राज्य सरकार की तरफ से आयोजित होने वाली लगभग सभी परीक्षाओं में लागू होंगे। और ये भी कहा जा रहा है कि नए नियम के मुताबिक अब पेपर लीक मामले की जांच भी डीएसपी रैंक के अधिकारी से कराई जाएगी और नए कानून में इस बात का भी प्रावधान किया गया है कि मामले की जांच सरकार किसी भी जांच एजेंसी से करवा सकती है। तो खैर, नकल को रोकने के लिए लगभग हर राज्य में इस प्रकार के कानून बनाए जा रहे हैं और जहां पर मैं आज वीडियो बना रहा हूं आसपास थोड़ा सा नॉइज़ है और कुछ <laughs> लोग ऐसे भी चीख चिल्ला रहे हैं। तो खैर फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आगे दीजिए, नमस्कार, जय हिंद। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। और हाँ, करंट अफेयर का जो क्विज आज दिया गया है उसको आप लोग अटेंड कर लीजिएगा और हमारी सीरीज लगातार जारी रहेगी। धन्यवाद।